हेलो दोस्तों, मैं हूं Zafar Khan और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ABKN FURNITEC में। जैसा कि दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मैं कुछ आपको नेक्स्ट वीडियो में अपने power tools और मशीनरी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि हमें बहुत सारे कमेंट आए इस पर, 2-4 कमेंट आ चुके हैं फ़िलहाल, ईमेल भी कुछ लोगों ने हमें किया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम power tools के बारे में। जो बेसिक हम यहाँ पे अपने वर्कशॉप पे यूज़ कर रहे हैं power tools, उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ।
तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे कुछ सामान है, हथौड़ी है, कैंची, चाकू, पकड़, खोलने के लिए ओपनर और स्केल, एक्सो ब्लेड, टेप वगैरह है।
यहाँ हमारे पास एक हैंड गन है। हैंड गन हम मैनुअली यूज़ करते हैं, ये एयर से नहीं यूज़ होती है, मैनुअली यूज़ होती है इस तरह से। और इसमें हम 8 to 9 mm pin लगाते हैं। इसकी पिन अलग आती है कंगारू की। उसके बाद हमारे पास एक एयर गन है। हमारे पास दो पीस है, मैं आपको एक बता रहा हूँ। ये एयर गन कैमो की है, आप चाइना में भी यूज़ कर सकते हैं। इसको स्टेपलर गन ही कहते हैं, एयर स्टेपलर गन। इसकी ये पिन है, इसमें 9 mm और 12 mm पिन लगती है, 12 mm। कैमो में आपको ये मिल जाएगी। आप अपने नज़दीकी स्टोर पता लगा के उसमें उसकी जानकारी ले सकते हैं। इसकी पिनिंग करके मैं आपको बताता हूँ। ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसके मुकाबले, लेकिन आप मैनुअली इसको कहीं बाहर जाते हैं तो यूज़ कर सकते हैं और कंपनी में यूज़ करने के लिए आपके लिए बेस्ट है। ये ड्रिल मशीन है हमारे पास, जिससे हम सोफे में फिटिंग करते हैं। स्क्रू से स्क्रू लगाते हैं, इसमें 2 इंच 3 इंच जैसा स्क्रू लगे सोफे में, उस हिसाब से हम इसको फिटिंग करते हैं। ये इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, ड्रिल मशीन कॉमन है, सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। उसके बाद हमारे पास एक स्प्रे गन है। स्प्रे गन से हम स्प्रे करते हैं। कुछ मैं आपको स्प्रे करके दिखाता हूँ इसी पे। ये हमारे पास वुड है, ये साग का लकड़ा है जो हमारी कंपनी में यूज़ होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं स्प्रे गन है, sofa फॉर्मिंग में ये यूज़ हुआ होता है। और सामने आपके ये बोस्टिक है, हम बोस्टिक कहते हैं इसको, टर्बोफिक्स का एडहेसिव, ये चिपकाने के लिए sofa फॉर्मिंग, कुछ कपड़े में भी यूज़ होता है ये। और दोस्तों ये हमारे पास एक कंप्रेसर है राजधानी का, 2 HP का इसका मोटर है और सिंगल पिस्टन में ये चलता है।
जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसका पॉइंट जो एयर पॉइंट जो है 300 पॉइंट बनाता है ये। ये हमारी कुछ पाइपलाइंस है जो हमने सेटिंग किया है। आप अपने हिसाब से अपने वर्कशॉप पे इसको और भी अच्छे से कर सकते हैं। हमने एडजस्ट करके इसको इसी तरह से अभी रखा है फ़िलहाल, और आप अपने हिसाब से अपने वर्कशॉप पे इसको प्लम्बर से एडजस्ट करा के अच्छे से पाइपलाइन आप लगा सकते हैं। और दोस्तों सबसे ख़ास चीज़ जो हमारे वर्कशॉप पे यूज़ होता है, जो आपको sofa बनाने के लिए ज़रूरी होगा, वो है स्टिचिंग मशीन। ये हमारे पास एक सिलाई मशीन है, जॉय सी की है। आप जुकी समझ सकते हैं इसे, जुकी की तरह काम करती है ये। मैं इसमें कुछ आपको स्टिच करके भी दिखा देता हूँ। फिलहाल इसमें वाइट कलर का धागा लगा है, मैं ये यूज़ कर रहा हूँ इसमें रेक्सिन ऑरेंज कलर की। तो मैं सिर्फ सिलाई दिखाने के लिए आपको ये दिखा रहा हूँ एक डेमो के तौर पे। इसमें आप यहाँ से टाका छोटा बड़ा कर सकते हैं। अभी तो फ़िलहाल मैं ये 5 पॉइंट पे इसको चला रहा हूँ, आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। मैं एक दाब भी मार के दिखाता हूँ इसमें। इसमें ये आप लॉक भी मार सकते हैं ऐसे। रेक्सिन में अक्सर दाब मारने के लिए ऑयल लगाना ज़रूरी होता है। कपड़ा है तो आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसके वजह से आपका जो धागे की सिलाई जो है वो परफेक्ट नहीं होती है, मशीन उसे खींच लेती है, इसलिए इसमें ऑयल लगाने की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये मैंने कुछ सिलाई करके बताया है। ये आपको कंपलसरी लगेगा अगर आप सोफे का वर्कशॉप डाल रहे हैं या आप आगे डालना चाहते हैं तो ये मशीन आपको कंपलसरी लगेगी। बाकी काम तो दोस्तों अभी हम यहाँ पे हैं अपने फ्रेम डिपार्टमेंट में, जहाँ पे फ्रेम स्ट्रक्चर बनता है। तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, बेसिक जो हम यूज़ कर रहे हैं वो हम आपको यहाँ पे भी दिखा देते हैं। यहाँ पर एक सबसे पहले एक बड़ी गन है, इसको बड़ी स्टेपलर, बिग स्टेपलर गन बोलते हैं। इसमें 35 mm टू 50 mm तक पिन लगती है। इसकी पिन है ये अभी इसमें 35 mm की पिन है। आप इसमें 2 इंच तक की भी पिन लगा सकते हैं, 50 mm बोलते हैं। इसका मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ लकड़े पे। ये 2 इंच का लकड़ा है, एक मैं यहाँ से भी दिखाता हूँ कैसे इस बाहर किस तरह से दिखती है। ये इस तरह से बाहर आती है। ये दोस्तों एक हैंड कटर है जो प्लाईवुड और वुड काटने के काम आती है, प्लाईवुड और वुड काटने के काम आती है। और यहाँ पे एक मेजर टेप है, यहाँ फर्सी है, हथौड़ी है, जिक्सो है, जिक्सो मशीन जो प्लाईवुड की राउंडिंग कटिंग में काम आती है। और यहाँ पे एक ग्राइंडर है, ग्राइंडर से हम ज़्यादातर काम करते हैं। कुछ जैसे हम सोफे में स्प्रिंग लगाते हैं तो कटिंग के लिए और फ्रेम स्ट्रक्चर को फिनिश करने के लिए ये यूज़ होता है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे कुछ बना हुआ फ्रेम देख रहे हैं आप, ये वार्डरोब है स्मॉल साइज़ का, इसमें छोटे छोटे प्रोडक्ट, बुक्स, आप छोटे मोटे सामान रख सकते हैं। बड़े साइज़ का ये बनता है कपड़े उपड़े रखने के लिए। फ़िलहाल अभी यहाँ पे हमारे पास ये अवेलेबल बना हुआ है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे एक फ्रेम है, <coughs> इसका स्टोरेज है, ये सरमाइके में बना हुआ है। तो दोस्तों अभी हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे एक हमारे पास वुडन का Sofa भी रखा है, sofa कम बेड है ये। तो ये इसमें फिनिश पॉलिश है। ये पूरा सागवान के लकड़े में बना हुआ है दोस्तों, टीक वुड, और कुछ इसमें प्लाई यूज होती है, प्लाईवुड। इसका स्टोरेज। दोस्तों हमारा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमसे कुछ जानकारी छूट गई हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करिए, हम उसके बारे में भी आपको आगे बता देंगे कुछ हमसे अगर छूट गया हो। और इसी तरह से हमारा ये वीडियो, हमारे चैनल को देखते रहिए और लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और हम आगे भी आपको अपने काम के बारे में जानकारी देंगे, मटेरियल के बारे में भी बताना है बहुत कुछ, और फ्रेम के बारे में भी हम आपको काफ़ी सारी जानकारी देंगे। धन्यवाद।